तो प्यारे बच्चों, आज हम पढ़ेंगे दो दशमलव दो, सूक्ष्म जीव कहाँ रहते हैं। तो सूक्ष्म जीव होते क्या हैं? सबसे पहले तो ऐसे जीव जिनको आप अपनी आँखों से नहीं देख सकते, उन्हें आप देखेंगे एक सूक्ष्मदर्शी द्वारा। सूक्ष्मदर्शी एक हमारे पास यंत्र है जो सूक्ष्म जीवों को देखने में हमारी सहायता करता है। सूक्ष्म जीव होते कैसे हैं? एक कोशिकीय, एक कोशिका वाले। आपको पता है हम जितने भी जीव जंतु हैं वो सब कोशिकाओं से बने होते हैं। हम लाखों करोड़ों अरबों खरबों कोशिकाओं से बने हैं, लेकिन कुछ जीव ऐसे हैं जो सिर्फ और सिर्फ एक कोशिका से बनते हैं, जैसे कि जीवाणु, शैवाल, प्रोटोजोआ। ये हमने सूक्ष्म जीवों के विभिन्न वर्ग कल पढ़ लिए हैं। तो ये वर्ग हमेशा याद रखने हैं आपने। सूक्ष्म जीव किस किस वर्ग में आते हैं? वो है जीवाणु, शैवाल, प्रोटोजोआ, ठीक है। इसके अलावा कुछ थोड़े थोड़े कुछ जीव ऐसे भी हैं जिनमें एक से ज़्यादा कोशिकाएँ भी हो सकती हैं, लेकिन वो भी इतने छोटे होते हैं कि वो भी हमें आँखों से दिखाई नहीं देंगे। और ये कहीं भी रह सकते हैं, चाहे मरुस्थल में, चाहे ऐसी जगह जहाँ पूरा साल बर्फ़ रहती है, जीरो से कम तापमान रहता है, माइनस में तापमान रहता है, चाहे बहुत ज़्यादा गर्मी रहती है पचास डिग्री सेल्सियस से भी ऊपर, या जो गर्म पानी के झरने होते हैं जहाँ पर पानी बहुत गर्म मिलता है हमें, तो वहाँ भी रह जाते हैं। तो हर जगह सूक्ष्म जीव मिलते हैं हमें, कोई ऐसी जगह नहीं होगी जो जहाँ पर सूक्ष्म जीव ना पाए जाते हों। साथ में सूक्ष्म जीव अकेले भी रह सकते हैं और दूसरे जीवों के साथ भी रह सकते हैं, दूसरे जीवों पर आश्रित भी हो सकते हैं और स्वतंत्र रूप से भी पाए जाते हैं। अमीबा की बात करें, अमीबा एक प्रोटोजोआ है, प्रोटोजोआ वर्ग में आता है अमीबा। अमीबा सूक्ष्म जीव अकेले रह सकता है। जबकि कवक की बात करें हम, कवक समूह के जीव ज़्यादातर आपको समूह में ही मिलेंगे, वो अकेले नहीं रहेंगे, वहाँ इकट्ठे मिलेंगे आपको बहुत सारे कवक, ठीक है। अच्छा, आइए अब जानने का प्रयास करते हैं कि सूक्ष्म जीव हमारे लिए क्या-क्या कर सकते हैं, किस प्रकार वो महत्वपूर्ण हैं हमारे लिए। कुछ लाभदायक भी हैं बोला है, कुछ जीव लाभदायक हैं। आपने अभी तो अभी तक आपने पढ़ा पिछले चैप्टर में कि सूक्ष्म जीव जो आपका राइजोबियम पढ़ा है वो मृदा में नाइट्रोजन पोषक की मात्रा बढ़ाने में सहायता करता है। तो कुछ सूक्ष्म जीव लाभदायक भी हैं, जबकि कुछ ऐसे भी हैं जो हमें रोग करते हैं। रोग करने वाले जीवाणु, अभी आपने पढ़ा विषाणुओं के बारे में, कल मैंने आपसे पूछा था कौन-कौन से रोग करते हैं। जीवाणु भी बहुत सारे रोग करते हैं, प्रोटोजोआ भी बहुत सारे रोग करते हैं, जैसे डाइसेंट्री है, मलेरिया है, प्रोटोजोआ से होने वाले रोग हैं।
तो इन्हीं के बारे में हम जानने का और प्रयास करेंगे। देखिए, मित्रवत जो हमारे सूक्ष्म जीव हमारे लिए हेल्पफुल हैं, हमारी सहायता करते हैं, वो कौन-कौन से हैं? आपने दही, ब्रेड, केक बनाया होगा या देखा होगा बनते हुए, तो इन्हें बनाने में भी सूक्ष्म जीवों का ही महत्व होता है। आप आटे में कई बार ईस्ट डालते हैं तो ईस्ट भी एक कवक है, तो यह भी एक सूक्ष्म जीव है जो हमारे लिए फ़ायदेमंद है। अल्कोहल बनाया जाता है, उसके लिए भी सूक्ष्म जीव चाहिए होते हैं जो जीवाणु होते हैं। दूध को दही में बदलने के लिए जीवाणुओं का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है। पर्यावरण को स्वच्छ बनाने में भी सूक्ष्म जीव बहुत हेल्प करते हैं। कुछ मर गया कभी, उससे बदबू आना स्टार्ट हो जाएगी, लेकिन आप देखते हैं कि कोई जीव जब मर जाता है उससे बदबू आना स्टार्ट होती है, वह बदबू कुछ समय बाद ख़त्म हो जाती है। क्यों? क्योंकि सूक्ष्म जीव उस मृत जीव के अंदर जो पोषक हैं उनको डिसॉल्व करके उसे समाप्त कर देते हैं, जिससे बदबू आना कुछ समय बाद बंद हो जाती है। दही एवं ब्रेड बनाना, नाइट्रोजन स्थिरीकरण की बात हमने कर ली है। कुछ सूक्ष्म जीव नाइट्रोजन का स्थिरीकरण भी करते हैं। अच्छा, दही एवं ब्रेड का बनना कक्षा सात में पढ़ चुके हैं आप कि जीवाणु दूध को दही में परिवर्तित करते हैं। ये जो बैक्टीरिया होते हैं ये हैं लैक्टोबैसिलस जीवाणु, बैक्टीरिया भी बोलते हैं जीवाणु को इंग्लिश में। तो लैक्टोबैसिलस ऐसे जीवाणु हैं जो दूध को दही में परिवर्तित कर देते हैं। याद रहे कौन से जीवाणु हैं ये, लैक्टोबैसिलस। पूछा जा सकता है आपसे कि कौन सा जीवाणु दूध को दही में परिवर्तित करने में सहायक होता है। वह दूध में जनन कर उसे दही में परिवर्तित करते हैं। अब ये जीवाणु पनीर, अचार, अनेक खाद्य पदार्थों के उत्पादन में सहायक होते हैं। सूजी, इडली, भटूरे में को का एक महत्वपूर्ण संघटक दही है, ये आपको पता है। तो इस प्रकार जीवाणु का बड़ा इंपॉर्टेंट रोल है। जीवाणु एवं ईस्ट चावल के आटे के किण्वन में सहायक होते हैं। इडली और डोसा बनता है उससे। क्रियाकलाप दो दशमलव तीन कुछ ऐसा ही है। आपने आटा लेना है या अथवा मैदा लेकर उसमें थोड़ी सी चीनी डालकर गर्म जल में उसे मिलाई मिलाना है। इसमें थोड़ी सी मात्रा ईस्ट पाउडर मिलाकर इसे गूंथ लीजिए। आप दो घंटे बाद क्या देखते हैं कि गूंथे हुए आटे को उठा हुआ आप पाएँगे, ये जैसे आपको यहाँ पर दिखाया गया है। तो ईस्ट तीव्रता से जनन करके श्वसन के दौरान कार्बन डाइऑक्साइड उत्पन्न करते हैं। तो ये आटे के अंदर आपने ईस्ट डाला है और वो जनन करेगा तीव्र गति से और उसमें निकलेगी कार्बन डाइऑक्साइड और वो कार्बन डाइऑक्साइड कार्बन डाइऑक्साइड इस आटे को ऊपर उठा देगी।
इससे आटे का आयतन बढ़ जाता है, आटे का आयतन बढ़ जाता है। यह बेकिंग उद्योग में ईस्ट के उपयोग का आधार है। अब आपने पेस्ट्री, केक, ब्रेड ये सब बनते हुए देखे हैं तो बड़े सॉफ्ट होते हैं वो। आटे के अंदर बहुत सारा गैप बन जाता है कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से, जिसके कारण वो ब्रेड या केक जो होती है बड़ी स्पंजी सॉफ्ट हो जाती है। तो आपको खाने में डिलीशियस लगती है, मज़ा आता है, सॉफ्ट सॉफ्ट सी। तो वो किस वजह से है? जीवाणुओं की वजह से उत्पन्न हुई कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से। जब वो सांस लेते हैं, श्वसन करते हैं, तो जैसे हम कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं वैसे वो भी कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ते हैं और वह कार्बन डाइऑक्साइड इस आटे को ऊपर की ओर उठा देगी। अब ये आटा जब आप बनाएँगे तो इसमें उस कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से खाली गैप बन जाएँगे और जो भी ब्रेड वगैरह बनेगी वो बड़ी सॉफ्ट होगी। या कई बार आप घर में भी रोटी बनाते हैं वो बड़ी सॉफ्ट होती है। क्यों? क्योंकि उस आटे में बहुत ज़्यादा खाली स्थान होता है कि जो कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से था। और कार्बन डाइऑक्साइड किसने उत्पन्न की? ईस्ट ने। अब सूक्ष्म जीवों का वाणिज्यिक उपयोग आप पढ़ें। वाणिज्यिक मतलब वाणिज्यिक मतलब हम फैक्ट्रियों में किस लिए उपयोग करते हैं इन सूक्ष्म जीवों का। अल्कोहल बनाने के लिए, शराब बनाने के लिए, एसिटिक एसिड बनाने के लिए। तो ये गेहूँ, चावल, फलों में हम सूक्ष्म जीव डालते हैं और ईस्ट डाल रहे हैं और वो अल्कोहल में, अल्कोहल का एवं शराब का उत्पादन करते हैं। तो ये क्रियाकलाप दो दशमलव चार है, इसको भी आप घर में समझने का प्रयास करें। ये हमने सब पढ़ा है यहाँ तक, इसलिए मैं आपको ये चाहता हूँ कि आप दोबारा से इस, इसको अच्छे से पढ़ें। यहाँ पर आपके कुछ प्रश्न बन सकते हैं, जैसे सूक्ष्म जीव हमारे लिए किस प्रकार सहायक हैं, या सूक्ष्म जीव हमारे लिए आ, उनके क्या उपयोग हैं, या हमारे लिए क्या करते हैं। कुछ फ़ायदेमंद होते हैं, कुछ रोग करने वाले होते हैं। तो रोग करने वाले होते हैं वो रोगाणु कहे जाते हैं। तो आपने मित्रवत सूक्ष्म जीवों में बताना है कि ये किस प्रकार नाइट्रोजन स्थिरीकरण करते हैं, दही ब्रेड बनाने में हमारी हेल्प करते हैं। ठीक है।